ये कहानी दो दोस्तों की दोस्ती और उनकी दुश्मनी की है। दोस्ती 31 सालों की और दुश्मनी 45 साल की। ये दुश्मनी अब भी जारी है, बल्कि यूं कहें कि ये दुश्मनी अब इस हद तक बढ़ गई है कि पहली बार दोनों के बीच जंग के आसार बन गए हैं। हम बात कर रहे हैं ईरान और israel की। बीते 14 अप्रैल को रात के अंधेरे में आतिशबाजी सा वो मंजर असल में उसे मौत की आहट ही कहेंगे। वो आहट जो अब ईरान और israel के साथ साथ दुनिया भर को सुनाई देने लगी है, क्योंकि वो तस्वीरें थी ईरान की तरफ से दनादन दागी जा रही उन मिसाइलों की जिनके निशाने पर israel है। ईरान लगातार मिसाइलें दागता जा रहा था और israel उन मिसाइलों को अपने आयरन डोम सिस्टम की मदद से रास्ते में ही चुन चुन कर राख करता जा रहा था। वैसे तो इस हमले में किसी के जान की नुकसान की खबर नहीं है। israel ने हमास के कब्जे वाले गाजा में जब से अपना सैन्य अभियान चलाया है, तब से फिलिस्तीन के कई चरमपंथी संगठन सक्रिय हो गए हैं। इतना ही नहीं, ईरान के समर्थन से ये संगठन israel पर भी हमलावर है। एक दो नहीं बल्कि कई संगठन अकेले israel पर हावी हैं। हमास के लड़ाकों के अलावा लेबनान का हिजबुल्लाह, हूती विद्रोही तो वहीं इराक और सीरिया के कई प्रतिरोधी संगठन सब एकजुट होकर israel पर टूट पड़े हैं। अब इराक के इस्लामिक प्रतिरोध ने दावा किया कि उसके प्रतिरोध सेनानियों ने ड्रोन का उपयोग करके इजरायली ओवडा हवाई अड्डे को निशाना बनाया। इस्लामिक रेसिस्टेंट ने कहा कि उसके प्रतिरोध सेनानियों ने 15 अप्रैल को ड्रोन का उपयोग करके कब्जे वाले क्षेत्रों को इजरायली ओवडा हवाई अड्डे को निशाना बनाया। इस बात पर जोर देते हुए कहा कि वह दुश्मन के गढ़ों को नष्ट करना जारी रखेगा। रेजिस्टेंस ने पुष्टि की है कि ऑपरेशन गाजा के लोगों के साथ एकजुटता दिखाने और महिलाओं, बच्चों और बुजुर्गों सहित असहाय फिलिस्तीनी नागरिकों के खिलाफ कब्जे वाली इकाई की ओर से किए गए नरसंहारों के प्रतिशोध में उठाया गया कदम है। हाल के महीनों में इराक एक प्रमुख गुट इस्लामिक रेजिस्टेंस ने इजरायली ठिकानों पर हमलों की एक छड़ी सी लगा दी है। इस्लामिक प्रतिरोध ने इजरायली हवाई अड्डे की ओर ड्रोन लॉन्च करने का एक वीडियो भी दिखाया है। पिछले हफ्ते इराक में इस्लामिक प्रतिरोध ने घोषणा की उसने इजरायली कब्जे के खिलाफ अपने लगातार अभियानों के तहत हाइफा तेल बंदरगाह को निशाना बनाया। लड़ाकों ने दो ड्रोन की मदद से इजरायली कब्जे वाले फिलिस्तीनी इलाकों में हाइफा के तेल बंदरगाह पर बड़े नुकसान का दावा किया है। इसके अलावा इराक के मिलिशिया ग्रुप्स ने कब्जे वाले इलाकों में 3 इजरायली टारगेट पर भी हमला करने का दावा किया। इस जंग में एक तरफ israel के साथ अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी जैसे ताकतवर पश्चिमी देश हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ईरान के साथ लेबनान, सीरिया और फिलिस्तीन जैसे पड़ोसी देश हैं। इन दोनों खेमों की तुलना करने पर सैन्य ताकत में बेशक iran israel पर भारी पड़ता नजर आता है, लेकिन चूंकि israel को पश्चिमी देशों का साथ है और वो खुद एक मजबूत न्यूक्लियर पावर है, दुनिया में israel का खौफ ज्यादा है। iran israel का तनाव अब प्रॉक्सी समूहों के जरिए लड़ाई से आगे चला गया है। अब सीधे तौर पर दोनों देश आमने सामने हैं। अब क्षेत्र की निगाह इस पर है कि आगे क्या होता है। israel के साथ सामान्य संबंध रखने वाले अरब देश किसी भी तनाव के पक्ष में नहीं है। वहीं रूस फिलहाल ईरान और हमास का समर्थन करता दिख रहा है।